हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आपकी यूट्यूब चैनल Job India में स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। KGMU नर्स भर्ती 2023 दोस्तों KGMU लखनऊ से परमानेंट नर्सिंग ऑफिसर की भर्ती निकाली गई है। दोस्तों 1291 पदों पर यह परमानेंट भर्ती निकाली गई है। इसका फुल नोटिफिकेशन भी आ चुका है। और सबसे अच्छी अपडेट दोस्तों 22 जुलाई से ऑनलाइन भी शुरू हो चुका है और आप लोग जो हैं 10 अगस्त 2023 तक फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों अभी अभी नई अपडेट निकल के आ रही है। जी हाँ, बिल्कुल ऑफिशियल वेबसाइट पर एक नई अपडेट आ चुकी है। हेल्प डेस्क पोर्टल ओपन हो चुका है। आप लोग जो हैं अपनी शिकायत दर्ज कर सकते हैं। साथ ही हेल्पलाइन नंबर भी दिया गया है। आप लोग जो हैं कॉल करके भी समाधान ले सकते हैं जो आपको समस्या है। इसके साथ ही लिंक भी दे दिया गया है, उस पर क्लिक करके आप लोग जो हैं ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल कर सकते हैं और आप लोग जो हैं ऑनलाइन मोड में हेल्प डेस्क के थ्रू आप लोग शिकायत भी कर सकते हैं। क्योंकि देखिए, जब से यहाँ पे ऑनलाइन शुरू हुआ है, मेरे पास बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं कि सर पेमेंट करने पर फिर से जो है पेमेंट मांग रहा है और यहाँ पे जो है हम लोग जो है फाइनल सबमिट कर रहे हैं और फाइनल सबमिट करने के बाद जो है जब पेमेंट कर दे रहे हैं तो पेमेंट करने के बाद जो है फिर से बोला कि आपको फिर जो है फॉर्म को फिल करना है। तो इस तरीके से बहुत सारी समस्या आ रही है और भी बहुत सारी समस्या आ रही है कि पेमेंट करने पर फिर से पेमेंट मांग रहा है और पूरा पेमेंट करने पर जब फाइनल सबमिट कर रहे हैं तो बोल रहा है कि आपको फिर से फॉर्म फिल करना है। इसके साथ ही एनओसी सर्टिफिकेट क्या है, जी हाँ, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट क्या है और कौन-कौन से कैंडिडेट को एनओसी लगाना है, इसकी भी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। इसके साथ ही दोस्तों, अगर आपको फॉर्म भरते वक्त कोई समस्या आ रही है तो नीचे ज़रूर कमेंट करना। अगर आप लोग फॉर्म जो है सक्सेसफुल फिल कर रहे हो तो आप लोगों को भी नीचे कमेंट करना है। अगर आप लोग फिल नहीं कर पा रहे हो अभी भी, क्योंकि आज देखोगे 25 जुलाई हो चुका है, अगर आप लोग अच्छे से फॉर्म को फिल कर दे रहे हो तो आप लोग नीचे कमेंट कर दो। लेकिन अगर अभी भी आपकी जो समस्याएं हैं सॉल्व नहीं हुई है तो आप लोग नीचे कमेंट करो। बाकी चलिए आपको लेके चलते हैं KGMU की वेबसाइट पर। सबसे पहले बात करेंगे अपडेट के बारे में, इसके बाद जो आप लोग कमेंट कर रहे हो उसका रिप्लाई भी इसी वीडियो में देने वाले हैं। तो अभी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो और इस वीडियो को शेयर करिए पल पल की अपडेट के लिए। चलिए चलते हैं वेबसाइट पर। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हो KGMU King George Medical University Chowk Lucknow Uttar Pradesh India, KGMU Lucknow की दोस्तों वेबसाइट है और ये बिल्कुल ऑफिशियल वेबसाइट है। कैरियर का पेज यहाँ पे ओपन हो चुका है और दोस्तों इस पेज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ पे आपको क्लिक करना है और जैसे आप लोग क्लिक करोगे डायरेक्ट आप लोग इस पेज पर आ सकते हो KGMU लखनऊ। और यहाँ पे नीचे आओगे तो रिक्रूटमेंट कैरियर का पेज है और आपको आना है नंबर थर्ड वाले ऑप्शन पर। क्लियर है, ये आप लोग देखिए नंबर थर्ड वाले ऑप्शन पे आओगे तो यहाँ पे देखोगे लिंक दे दिया गया है हेल्प डेस्क का, help desk for online application link यहाँ पे मिल चुका है। इस पर क्लिक करके ऑनलाइन आप लोग जो है अपनी शिकायत दर्ज कर सकते हैं। इसके साथ ही हेल्पलाइन नंबर भी दिया गया है zero seven nine six nine zero four nine nine five zero. आप लोग कॉल करके भी जो भी प्रॉब्लम है आप लोग जो है इनसे सॉल्यूशन ले सकते हैं और अपनी शिकायत जो है हेल्पलाइन नंबर के थ्रू भी दर्ज कर सकते हैं। बाकी लिंक दिया गया है हेल्प डेस्क का, इस पे भी आप लोग क्लिक करके जो भी आपको समस्या हो रही है ऑनलाइन एप्लीकेशन में आप लोग अपनी शिकायत यहाँ पे दर्ज कर सकते हैं। तो लिंक पे जैसे आप लोग क्लिक करोगे तो इस तरीके से एक नई पेज यहाँ पे ओपन हो जाएगी। ये आप लोग देख सकते हो नई पेज यहाँ पे ओपन हो चुकी है। How can we help you, नीचे आइए तो यहाँ पे एफ ए क्यू दिया गया है, इस पर भी क्लिक करके जो भी आपको प्रॉब्लम हो रही है इसका एफ ए क्यू आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे अभी कुछ समय में डिस्प्ले हो जाएगी, आपको बैक आना है और बैक आने पर जैसे आप लोग नीचे आओगे, देखिए यहाँ पे जैसे आप लोग नीचे आओगे तो सबमिट एंड इंसिडेंट, आपको जो भी इंसिडेंट है उसको सबमिट करना है, तो इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे आप लोग क्लिक करोगे तो online application submit incident open हो जाएगी। यहाँ पे आपको डिपार्टमेंट देना है, जनरल अभी शो कर रहा है तो आपको बस जनरल यहाँ पे देना है, फर्स्ट नेम आपको देना है, लास्ट नेम आपको देना है, ईमेल आईडी आपको देना है। और इसके बाद दोस्तों प्रियोरिटी, प्रियोरिटी में दोस्तों आपको अगर आपकी जो प्रियोरिटी है बिल्कुल क्रिटिकल है तो आपको क्रिटिकल देना है, यानी कि आपको बहुत ज़्यादा समस्याएं आ रही है, आपकी पेमेंट फंस चुकी है और भी बहुत सारे जो भी हैं, आप लोग अपनी जो भी आपकी समस्याएं हैं, क्या लो है या मीडियम है, हाई है या क्रिटिकल है, तो जो आपकी प्रॉब्लम है अगर क्रिटिकल है तो आपको क्रिटिकल यहाँ पे देना है। मैं कहूँगा कि आपको जो प्रियोरिटी में क्रिटिकल ही सेलेक्ट करना है। और अर्जेंसी अगर बात करते हैं तो भी यहाँ पे हाई लेवल पे आपको अर्जेंट है। और टाइप की बात करते हैं तो कौन सी टाइप है, क्वेश्चन से रिलेटेड है या बग से रिलेटेड है। अगर आपकी कोई क्वेश्चन है और आप लोग इनसे कमेंट करने वाले हो तो आप लोगों को कोई क्वेश्चंस है, अगर एप्लीकेशन फॉर्म में जो KGMU की भर्ती निकाली गई है उससे रिलेटेड कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन, तो आप लोग क्वेश्चन कर सकते हो। अगर आपको कोई बग है, बग का मतलब है अगर आप लोग पेमेंट करने के बाद फिर से आपसे पेमेंट मांग रहा है तो बग है, तो आपको बग देना है। अगर आपका फॉर्म जो है सक्सेसफुल फिल नहीं हो पा रहा है तो आपको जो है बग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। लेकिन अगर आपको कोई क्वेश्चन करना है तो आपको क्वेश्चन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। लेकिन जो समस्या आ रही है बग से रिलेटेड यहाँ पे आ रही है तो आपको बग यहाँ पे सेलेक्ट करना है। सब्जेक्ट आपको देना है पेमेंट, यहाँ पे आपको जो है पेमेंट रिगार्डिंग इस तरीके से आपको जो है सब्जेक्ट यहाँ पे सेलेक्ट करना है। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैसेज में काफ़ी अच्छे से आपको बताना कि सर मैंने ये पेमेंट कर दिया है, पेमेंट करने के बाद फिर से जो है पेमेंट मांग रहा है और मेरा फॉर्म जो है सक्सेसफुल नहीं हो पा रहा है। काफ़ी अच्छे से आप लोग हिंदी में भी दोस्तों लिख सकते हैं, इंग्लिश में भी लिख सकते हैं, जो भी चाहेंगे जैसे भी है आप लोग लिख सकते हैं। इसके बाद अटैच फाइल, अब जो आपका पेमेंट जैसे आपने पेमेंट कर दिया तो पेमेंट की रसीद जो होगी उसको भी आप लोगों को अटैच फाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करके फाइल को अटैच कर देना है। इसके साथ ही आपको जो बता रहा है कि आपको जो है रीपेमेंट करना है उसका भी स्क्रीनशॉट लेके अटैच फाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करके फाइल को अटैच कर देना है। इसके बाद जो यहाँ पे कैप्चा कोड शो कर रहा है एट फोर, यहाँ पे एट फोर देना है और कैपिटल में है के ए टी, तो आपको कैपिटल में ही दोस्तों के ए टी इस तरीके से जो है कैप्चा कोड यानी कि इमेज वेरिफिकेशन फिल करके आपको सबमिट करना है और आपका दोस्तों क्वेरी जो है, आपकी जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी। ये हेल्प डेस्क सॉफ्टवेयर है, विजन हेल्प डेस्क, ये आप लोग देख सकते हैं। Submit incident help desk software by vision help desk, आपका 24 फोर आवर्स के अंदर जो है आपका जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी। अब हम बात करते हैं जो आपको प्रॉब्लम हो रही है, क्लियर है। तो देखिए प्रॉब्लम में क्या है कि अगर आपका दोबारा पेमेंट मांग रहा है तो आपको दोस्तों दोबारा पेमेंट नहीं करना है, 24 फोर आवर्स आपको वेट करना है। ये सभी में होता है। अगर आप लोग पेमेंट कर दे रहे हो और पेमेंट करने पर जो है फिर से अगर आपसे पेमेंट मांगा जा रहा है तो आपको पेमेंट नहीं करना जो आपने फर्स्ट पेमेंट किया है। 24 फोर आवर्स, 24 घंटे आपको वेट करना है। 24 घंटे में 100% आपका पेमेंट क्लियर हो जाएगा और जब आप लोगों का पेमेंट क्लियर हो जाएगा तो आपको मैसेज भी आ जाएगा और आपको ईमेल भी आ जाएगा। तो एक बार सब कुछ पेमेंट करने के बाद आपको दोबारा पेमेंट नहीं करना, मैं फिर बोल रहा हूँ आपको दोबारा कभी भी पेमेंट नहीं करना है, याद रखिए। और भी किसी तरीके से समस्याएं आ रही है तो नीचे कमेंट कर देना। Number third, NOC, no objection certificate किन्हें लगाना है, तो अगर आप लोग जॉब कर रहे हो तो आपको एनओसी लगाना होगा, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लगाना होगा। वहीं अगर आप लोग फ्रेशर हो, BSc nursing, post basic BSc nursing जो भी है, अगर आप लोग बिल्कुल फ्रेशर हो और फ्रेशर के माध्यम से ही फॉर्म भर रहे हो तो आपको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट नहीं लगाना है। लेकिन जो जीएनएम कर रहे हैं, जो जीएनएम वाले आवेदन कर रहे हैं, उनके पास दो साल का एक्सपीरियंस होगा तो उन्हें नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लगाना ही होगा। तो आपको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट यहाँ पे लगाना है। बाकी जो फ्रेशर हैं, जिन्होंने कभी जॉब नहीं की है या जो जॉब नहीं कर रहे हैं, उनको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट नहीं लगाना है। आपका फिर भी फॉर्म सक्सेसफुल हो जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम डीवी के समय नहीं होगा। जी हाँ, बाकी कोई क्वेरी है, अभी भी कोई समस्याएं आ रही है फॉर्म भरते वक्त, नीचे कमेंट कर दो, मैं स्पेशल वीडियो बना दूंगा। बाकी हेल्प डेस्क आ चुका है, हेल्प डेस्क यहाँ पे देखिए दो अपडेट के माध्यम से जानकारी दी गई है और ये आज रात में ही अपडेट आ गई थी। मैं सबसे पहले आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। धन्यवाद।